नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। कोरोना संक्रमण के कारण पिछले 11 महीने से बंद पड़े कक्षा एक से पाँच तक के विद्यालय को सोमवार से पूरे Bihar में खोल दिया गया है और panjwara क्षेत्र के भी सभी प्राथमिक और मध्य विद्यालय एवं निजी स्कूलों में सोमवार से कक्षा एक से पाँच तक के विद्यार्थियों का पहुंचना शुरू हो गया है। हालांकि पहले दिन छात्रों की उपस्थिति कम रही। इसको लेकर राजकीय मध्य विद्यालय panjwara के प्रधानाध्यापक राजकिशोर कुमार ने बताया कि सरकार द्वारा जारी गाइडलाइंस के अनुसार प्रत्येक दिन 50 फीसदी छात्र को ही कक्षा में उपस्थित रहना है और सभी छात्रों को विद्यालय द्वारा दो मास्क दिया जाएगा, लेकिन फिलहाल वे छात्रों को घर से अपना मास्क जरूर पहनकर आने के लिए जागरूक कर रहे हैं। वहीं विद्यालय में अभी मध्याह्न भोजन बनना शुरू नहीं हुआ है। साथ ही साफ सफाई के लिए हैंड वॉश और साबुन की व्यवस्था विद्यालय में की गई है। वहीं विद्यालय खुलने से छात्र काफी खुश दिख रहे हैं। अवैध बालू लदे दो वाहनों को जब्त कर थाना लेकर आ रही पुलिस पर बालू माफियाओं ने हमला बोल दिया। बेखौफ बालू माफियाओं ने भागलपुर हंसडीहा मुख्य सड़क मार्ग स्थित सुजाल कुरामा मोड़ के समीप पुलिस की सरकारी वाहन पर पथराव कर बुरी तरह क्षतिग्रस्त कर दिया और पुलिस के समक्ष ही दोनों बालू लदे वाहनों को लेकर भाग निकले। हालांकि इसके बाद पुलिस ने जबरदस्त छापेमारी अभियान चलाया और दो बालू लदे वाहनों को जब्त भी किया है, लेकिन इन दिनों वाहनों के चालक भी पुलिस को चकमा देकर भाग निकले। कहा जा रहा है कि इस घटना में कुछ पुलिसकर्मियों को मामूली चोटें भी आई हैं। हालांकि पुलिस जख्मी होने की बात को इनकार कर रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पुलिस को सूचना मिली थी कि आमदाहा व रामपुर बालू घाट से अवैध बालू लेकर कुछ ट्रैक्टर टेकनी सड़क मार्ग होकर निकल रहे हैं। Rajoun थाना के थाना अध्यक्ष बुद्धदेव पासवान महिला पुलिस बल एवं अन्य पुलिस के साथ टेकनी सड़क मार्ग से ही उक्त दोनों बालू लदे ट्रैक्टर को जब्त कर लिया है और अन्य पुलिस को उक्त वाहनों पर बैठाकर थाना लेकर आने लगे। इधर पहले से मुस्तैद कुछ बालू माफिया अपनी बाइक से पीछा करते हुए सुजाल कुरामा मोड़ के समीप पहुंच गए। बेखौफ बालू माफियाओं ने ओवरटेक कर पुलिस की वाहन को रोका और अचानक पथराव शुरू कर दिया। कुछ माफियाओं ने लाठी डंडे से भी हमला बोल दिया। हमला होते ही पुलिस बल उक्त माफियाओं से निपटने लगी और इधर दोनों ट्रैक्टर चालक अपनी वाहन को लेकर भागने में सफल रहे। कहा जा रहा है कि बालू माफिया भट्ट कोरामा व इसके आसपास के गांव के रहने वाले हैं। इधर इस घटना के बाद थाना अध्यक्ष ने Rajoun के प्रशिक्षु डीएसपी अविनाश कुमार व पुलिस अंचल निरीक्षक राजेश कुमार सहित अन्य पुलिस पदाधिकारियों को इसकी खबर दी। इस खबर के बाद पुलिस अमरोहा व अन्य बालू घाट पर ऑपरेशनल अभियान चलाया। अमदाहा बालू घाट से अवैध बालू लदे दो ट्रैक्टर को जब्त भी कर लिया गया है, लेकिन चालक भाग निकले। पुलिस पर हमला करने वाले बालू माफियाओं की पहचान कर ली गई है। ऐसे बालू माफियाओं पर पुलिस कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेगी। पुलिस ने अवैध बालू लदे चार वाहनों को पकड़ा था, जिसमें दो वाहन चालक वाहन को लेकर भागने में सफल रहे हैं।
Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सत्तरवें जन्मदिन को जदयू के कार्यकर्ताओं ने विकास दिवस के रूप में मनाया। इस मौके पर Barahat प्रखंड जदयू के कार्यकर्ताओं में जदयू प्रखंड अध्यक्ष निखिल बहादुर सिंह की अगुवाई में panjwara पंचायत भवन में स्थानीय बच्चों के बीच केक काटा और बच्चों को केक और लड्डू खिलाकर मुख्यमंत्री के दीर्घायु होने की कामना की। इस मौके पर निखिल बहादुर सिंह ने कहा कि नीतीश कुमार संपूर्ण Bihar के नेता हैं और उनकी राष्ट्रीय पहचान है। आज के दिन हम सभी कार्यकर्ताओं को मुख्यमंत्री के नेतृत्व में चल रहे कल्याणकारी योजनाओं का लाभ समाज के अंतिम लोगों तक पहुंचाने और Bihar को विकसित राज्य बनाने का संकल्प लेना है। इस मौके पर panjwara के मुखिया भोला पासवान, जदयू किसान प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष रमेश मंडल, जदयू के युवा प्रखंड अध्यक्ष सुमित सिंह कपिल, भूदेव मंडल, नवील कुमार सिंह, फिरोज अंसारी, राजेश मंडल, कर्मवीर सिंह, संजय मंडल, रसूल सहित अन्य लोग मौजूद रहे। amarpur थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय के द्वारा विभिन्न घाटों पर चलाई गई छापेमारी अभियान में क्षेत्र के बिरमा घाट से बालू लदी एक ट्रैक्टर को जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। मौके से चालक फरार होने में कामयाब हो गए। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष ने बताया कि बालू खनन रोकने को लेकर छापेमारी चलाई गई। इसी क्रम में बिरमा घाट से बालू लदी एक ट्रैक्टर को जब्त किया गया। पुलिस को देखते ही चालक फरार हो गए। जब्त ट्रैक्टर के संबंध में खनन पदाधिकारी को सूचना देते हुए कार्रवाई की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ सूत्रों की माने तो क्षेत्र के मालदेव चक, चोकर, मादा चक अवैध घाट से बालू उठाव रोकने का काम नहीं ले रहे हैं। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।